Hello बच्चा पार्टी, तो आज का हमारा टॉपिक होगा chapter three understanding quadrilateral. आज हम quadrilaterals के बारे में पढ़ेंगे कि quadrilaterals क्या होते हैं, किनको बोलते हैं। तो quadrilaterals के बारे में पढ़ने से पहले हम थोड़ा सा polygons के बारे में जान लेते हैं कि पॉलीगन क्या होते हैं। polygons जो होते हैं वो एक सिंपल क्लोज्ड कर्व होती है जो लाइन सेगमेंट्स की हेल्प से बनी होती है। फॉर एग्जांपल, जैसे मैंने ये एक फिगर ड्रॉ कर दी, ये एक क्लोज्ड कर्व है और ये किसकी हेल्प से बनी है? लाइन सेगमेंट की हेल्प से बनी हुई है। ये ए बी सी डी, यहाँ ए बी एक लाइन सेगमेंट है, बी सी भी लाइन सेगमेंट है, सी डी डी ए, ये चारों लाइन सेगमेंट्स हैं। तो पॉलीगन एक क्लोज्ड कर्व होता है जो लाइन सेगमेंट की हेल्प से बनता है। अब अगर ये मैं फिगर लूँ तो यहाँ पे ये भी क्लोज्ड कर्व है, बट ये लाइन सेगमेंट की हेल्प से नहीं बना। So this is not a polygon. Okay, again ये आपके सामने एक फिगर ड्रॉ की, this is also a polygon, क्योंकि ये भी एक क्लोज कर्व है और ये लाइन सेगमेंट की हेल्प से बनी हुई है। यहाँ पे तीन लाइन सेगमेंट्स जो हैं वो हमने यूज़ की हुई है। This is also a polygon, ये भी क्लोज्ड कर्व है, ये भी लाइन सेगमेंट्स की हेल्प से बनी हुई है। बट अगर मैं ये एक फिगर ड्रॉ करूँ, ये लाइन सेगमेंट्स की हेल्प से तो बनी है बट ये क्लोज्ड कर्व नहीं है, सो इसको हम पॉलीगन नहीं बोलेंगे। तो I hope आपको polygons के बारे में समझ आ गया होगा। polygons क्या होते हैं? सिंपल क्लोज्ड कर्व होती है, simple closed curve made up of line segments. Okay, समझ गए। अब डायगोनल्स किसको बोलते हैं? जैसे आपको ये फिगर दी हुई है ए बी सी डी, ये एक फिगर है, तो ये इसके वर्टिसेस हैं, इनको हम वर्टिसेस बोलते हैं। तो ऑपोजिट वर्टिसेस को जो लाइन ज्वाइन करती है, जैसे ये लाइन इन दोनों वर्टिसेस को ज्वाइन करती है, तो इसको हम बोलते हैं diagonal. हमेशा diagonal जो है ऑपोजिट वर्टिसेस को ज्वाइन करती है। अगर हम बोलें ए और बी, इन दोनों को भी diagonal, इन दोनों को भी तो ये लाइन ज्वाइन कर रही है, तो क्या ये भी diagonal है? नो, diagonal हमेशा उस लाइन को बोलते हैं जो हमेशा ऑपोजिट वर्टिसेस को ज्वाइन करती है। जैसे आपके सामने ये एक फिगर मैंने ड्रॉ कर दी, यहाँ पे इसका ऑपोजिट वर्टिसेस क्या आ जाएगा, ये भी इसका ऑपोजिट वर्टिसेस है, तो यहाँ पे ये एक diagonal आ गया, ये दोनों भी ऑपोजिट है, दो diagonal, ये दोनों भी ऑपोजिट है, तीन diagonal. ऐसे ही हर एक पॉइंट के तीन तीन अलग अलग डायगनल्स बनते जाएंगे। ये आ गया, अब इसका ये ऑलरेडी ज्वाइन है, ये भी इसका diagonal है, ये भी इसका diagonal है। तो ऑपोजिट पॉइंट्स जो आपस में जुड़ते हैं फिगर के अंदर उनको बोलते हैं डायगनल्स। उनको क्या बोलते हैं? diagonal. जैसे इस फिगर में ये one and this one two, two diagonals हैं। यहाँ पे कोई और डायगनल्स आप ड्रॉ कर कर सकते हो, कोई और diagonal ड्रॉ कर सकते हो? नो। तो here it is only two diagonals. Her figure के different different number of diagonals होते हैं। अब हम आगे नेक्स्ट पढ़ेंगे polygons की टाइप्स। पॉलीगन आगे फोर टाइप्स में आ जाते हैं, convex polygons, concave polygons, regular polygon और इरेगुलर पॉलीगन्स। तो हम वन बाय वन इन चारों को स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले हमारा आ जाता है कन्वेक्स पॉलीगन। कन्वेक्स पॉलीगन क्या होते हैं? कन्वेक्स पॉलीगन हम उनको बोलते हैं जिनमें जिनमें diagonal जो है वो फिगर के बाहर ड्रॉ ना होता हो। जैसे एग्जाम्पल, ये मैंने एक फिगर ले ली, एक पॉलीगन ले लिया, तो इसमें जो डायगनल्स होंगे वो कितने बन सकते हैं? This one is a diagonal, ये दोनों भी diagonal बन रहे हैं आपस में, ये भी diagonal ड्रॉ हो रहा है, ये भी diagonal ड्रॉ हो रहा है और एक ये diagonal ड्रॉ हो रहा है। तो यहाँ पे फिगर के बाहर एक्सटीरियर एरिया में कोई भी diagonal ड्रॉ नहीं हुआ। तो जिस पॉलीगन के सभी डायगनल्स फिगर के अंदर ही होते हो, फिगर के अंदर ड्रॉ होते हो, उसको हम बोलते हैं convex polygon. Okay, now next आ जाता है कनकेव पॉलीगन। कनकेव पॉलीगन क्या होता है? तो कनकेव पॉलीगन हम उसे बोलते हैं जिसमें एटलीस्ट कम से कम एक diagonal जो है वो पॉलीगन की फिगर से बाहर आता हो। जैसे एग्जाम्पल, ये आपके पास फिगर है, ये पॉलीगन ही है क्योंकि देखो ये क्लोज्ड कर्व है और लाइन सेगमेंट्स की हेल्प से बना हुआ है, तो this is a polygon. अब यहाँ पे हम एक ये diagonal ड्रॉ कर सकते हैं, बोथ are opposite vertices, और ये दोनों भी ऑपोजिट वर्टिसेस हैं क्योंकि इसके साथ वाला ये है, ये लाइन ऐसे ड्रॉ हो रही है एंड ये, तो ये दोनों ऑपोजिट वर्टिसेस हैं, that mean एक diagonal हमारा यहाँ ड्रॉ होता है। तो ये वाला जो diagonal है वो इस पॉलीगन के इंटीरियर एरिया में नहीं है, वो उसके एक्सटीरियर एरिया में ड्रॉ हो रहा है। तो वो पॉलीगन जिसका एटलीस्ट कम से कम एक diagonal जो है वो बाहर फिगर के बाहर ड्रॉ होता हो, तो उसको हम बोलते हैं कनकेव पॉलीगन। या फिर एक सिंपल वे से आप याद कर सकते हो कि वो पॉलीगन जिसका एटलीस्ट वन एंगल, जैसे ये वाला एंगल है ये वन एटी डिग्री से ज़्यादा बनता हो, ये आपको सामने पता चल रहा है ये वाला एंगल वन एटी डिग्री से ज़्यादा है, तो that mean ये कनकेव पॉलीगन है। और कन्वेक्स पॉलीगन में कोई भी एंगल आपका वन एटी डिग्री से बड़ा नहीं हो सकता। ओके, उसमें हमेशा वन एटी डिग्री से छोटे होंगे और इसमें एक एंगल वन एटी डिग्री से बड़ा होगा आप बोलते हैं। नेक्स्ट हमारा आ जाता है रेगुलर पॉलीगन। रेगुलर पॉलीगन क्या होते हैं? तो रेगुलर पॉलीगन हम उनको बोलते हैं जिनमें, जैसे आपको ये फिगर दी हुई है, जिनमें उसकी सभी साइड्स और सभी एंगल इक्वल हो उसको हम बोलते हैं रेगुलर पॉलीगन। जैसे एग्जांपल, अगर ये वाली साइड टू सेंटीमीटर है, ये भी टू सेंटीमीटर हो, ये भी टू सेंटीमीटर हो, ये भी टू सेंटीमीटर हो, और ये चारों एंगल ninety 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 ninety, ये सेम आया, यहाँ पे साइड्स भी इक्वल आ गई और एंगल भी इक्वल आ गई। तो ऐसी फिगर को हम हमेशा क्या बोलते हैं, रेगुलर पॉलीगन, जिसमें इक्वल साइड्स हो और इक्वल एंगल हो। तो इर्रेगुलर इसका ऑपोजिट आ गया। इसमें क्या होता है, इर्रेगुलर में, इर्रेगुलर पॉलीगन में एंगल जो है वो इक्वल हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं, बट उसकी साइड्स हमेशा इक्वल नहीं होंगी, उसकी साइड्स जो हैं वो इक्वल नहीं होंगी। जैसे हम एग्जांपल ये ले लें, ये रेक्टेंगल आ गया, इसके एंगल्स तो इक्वल हैं सभी, ninety degree ninety degree and this one is also ninety degree, but इसकी जो साइड्स हैं वो इक्वल नहीं है। ये दोनों साइड्स आपस में इक्वल हैं और ये दोनों साइड्स आपस में इक्वल हैं, बट चारों साइड्स आपस में इक्वल नहीं है। That mean ये इर्रेगुलर पॉलीगन है। इर्रेगुलर पॉलीगन में क्या आता है, आपके एंगल मे और may not be equal, but जो साइड्स हैं वो इक्वल नहीं होंगी। और रेगुलर पॉलीगन में आपके एंगल्स भी सभी इक्वल होंगे और आपकी साइड्स भी सभी इक्वल होंगी। Now classification of polygons, अब हम इसके बारे में थोड़ा स्टडी करेंगे। तो क्लासिफिकेशन ऑफ पॉलीगन्स क्या हो गया, सिंपल वे में समझो तो आप जानते हो जो पॉलीगन होते हैं वो लाइन सेगमेंट्स की हेल्प से बनते हैं। तो different number of line segments के साथ आप डिफरेंट नंबर ऑफ फिगर्स बनाओगे। जैसे अगर आपके पास मैं बोलूँ थ्री थ्री साइड्स हैं तो उसके साथ आप फिगर कैसे ड्रॉ कर सकोगे, this this this, okay. Three sides के साथ आप इन शेप्स की फिगर ड्रॉ कर सकोगे। तो इन शेप्स को हम क्या बोलते हैं, ये तो आप जानते हो, ट्रायंगल। ओके, तो डिफरेंट नंबर ऑफ साइड्स जितनी होगी उसी हिसाब से पॉलीगन्स जो हैं वो डिफरेंट डिफरेंट होते हैं और उनके नेम भी डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, उनकी फिगर्स डिफरेंट डिफरेंट बनती है। जैसे थ्री साइड्स के साथ आपकी जो फिगर बनती है उसको हम बोलते हैं ट्रायंगल। अगर आप फोर साइड्स यूज़ करो, वन टू थ्री फोर, यहाँ आपने फोर साइड्स यूज़ की है और एक फिगर ड्रॉ की है, this is a polygon, आपने पॉलीगन ड्रॉ किया है। तो इस पॉलीगन को हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलते हैं क्वाड्रिलेटर। जो आपने पढ़ना है इस चैप्टर का नाम आप जानते हो क्या है, अंडरस्टैंडिंग क्वाड्रिलेटर, तो इसके बारे में आपने पढ़ना है, क्वाड्रिलेटर के बारे में। तो फोर साइड्स की हेल्प से जो पॉलीगन ड्रा होता है उसको हम क्वाड्रिलेटर बोलते हैं। ये ऐसा भी हो सकता है, ये इस शेप में भी हो सकता है, ये इस शेप में भी हो सकता है, किसी भी शेप में आप फोर लाइन सेगमेंट्स यूज़ करके जो भी फिगर ड्रॉ करोगे उसको हम क्या बोलेंगे, क्वाड्रिलेटरल बोलेंगे। Then ऐसे ही आगे फाइव लाइन सेगमेंट्स अगर आप यूज़ करोगे तो उसको हम बोलते हैं उन फिगर्स को पेंटागोनल। अगर आप सिक्स लाइन सेगमेंट्स यूज़ करके एक फिगर ड्रॉ करोगे, पॉलीगन ड्रॉ करोगे तो उसको हम बोलते हैं हेक्सागोनल। अगर आप सेवन लाइन सेगमेंट्स यूज़ करोगे तो उस पॉलीगन को हम बोलते हैं हेप्टागोनल। ऐसे आगे आगे जो है जितनी ज़्यादा आप लाइन सेगमेंट्स यूज़ करते जाओगे उनके नेम भी आगे आगे, जैसे pentagonal, hexagon, heptagon, octagon, nonagon, इस तरह ये नेम आगे चेंज होते जाएंगे। और इनकी शेप्स भी, पेंटागन की शेप आपकी आ जाएगी one two three four five, इस शेप में हो सकता है, इस शेप में हो सकता है, किसी भी शेप में हो सकता है ये। और इनके नाम जो है पर्टिकुलर नेम इनको दिए गए हैं कि फाइव लाइन सेगमेंट्स अगर आपने यूज़ की हुई है तो उसको हम पेंटागन बोलते हैं, सिक्स लाइन सेगमेंट्स यूज़ किया है उसको हम हेक्सागन बोलते हैं, फोर लाइन सेगमेंट्स यूज़ की हुई है तो उस पॉलीगन को हम क्वाड्रिलेटरल बोलते हैं। तो हमने इसके बारे में पढ़ना है। नेक्स्ट, अब नेक्स्ट हम पढ़ेंगे angle sum properties. Angle sum properties of triangle आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो कि किसी भी ट्रायंगल के तीनों एंगल्स का सम क्या होता है, वो हमेशा वन एटी डिग्री होता है। तो angle sum property of polygons क्या होगा, क्योंकि आप जानते हो कि जो पॉलीगन है वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के होते हैं। वो थ्री साइड्स के भी हो सकते हैं, फोर साइड्स के भी हो सकते हैं, फाइव साइड्स के भी हो सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट उनकी शेप्स होती हैं। तो that mean हर एक शेप के लिए जो उनका angle sum property होगा, जो उनके एंगल्स का सम होगा वो डिफरेंट डिफरेंट होगा। तो वो हम कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, तो उसका एक सिंपल वे है n minus two into one eighty. ये फॉर्मूला आप यूज़ करके किसी भी पॉलीगन का एंगल का टोटल पता कर सकते हो कि उसके जितने एंगल बन रहे हैं उस फिगर में उन सब का टोटल कितना होगा। तो यहाँ पे n क्या है, n होता है नंबर ऑफ साइड्स, जितनी उसके साइड्स होंगी वो हम यहाँ फिल कर देंगे, उसमें से टू माइनस करेंगे, then उसको हम वन एटी के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, वो आपको मिल जाएगा उसके एंगल्स का सम। अब सबसे पहले हम इसको ट्रायंगल पे ही अप्लाई करके देखते हैं, क्योंकि हम ऑलरेडी जानते हैं कि जो ट्रायंगल होता है उसके तीनों एंगल्स का सम वन एटी डिग्री होता है। तो आप जानते हो ट्रायंगल की साइड्स कितनी होती हैं। ट्रायंगल के लिए सबसे पहले हम करके देखते हैं, जो ट्रायंगल होता है उसकी साइड्स होती है थ्री, तो हम यहाँ एन की प्लेस पे थ्री फिल कर लेते हैं, three then minus two into one eighty degree. तो three minus two one into one eighty degree, that is one eighty degree. तो आप जा कितना आ गया, उसके एंगल्स का सम आ गया वन एटी डिग्री की। जो ट्रायंगल होता है उसके तीनों एंगल्स का सम वन एटी डिग्री होगा। ऐसे ही आप क्वाड्रिलेटरल का निकाल सकते हो।
क्वाड्रिलेटरल का आप जानते हो कितनी साइड्स होती हैं, फोर साइड्स होती हैं। तो हम यहाँ पे अब एन की प्लेस पे क्या भरेंगे, four, that is four minus two into one eighty. तो वो हमारा आ जाएगा four minus two two into one eighty. तो टू को इससे मल्टीप्लाई करेंगे वो आपका आ जाएगा three sixty degree. That mean quadrilateral के क्वाड्रिलेटरल की फिगर ऐसी होती है, इसके चार एंगल बनेंगे आपके। That mean quadrilateral के इन चारों एंगल्स का सम कितना होगा, थ्री सिक्सटी डिग्री होगा। तो आप थोड़ा हम इसको प्रूव भी करके देख लेते हैं। मान लो ये आपका क्वाड्रिलेटरल है, ठीक है, तो हमने यहाँ पे ये एक diagonal ड्रॉ कर दिया, तो ये आपकी ट्रायंगल बन गई। एक ट्रायंगल ये ये ट्रायंगल की शेप बन गई है। इसका हम नाम रख लेते हैं ए बी सी। इस ट्रायंगल का नाम हमने रख लिया ए बी सी, ये ट्रायंगल वन मान लेते हैं। Then ये हमारी दूसरी ट्रायंगल बन गई बी सी डी, इसका नाम हम ये मान लेते हैं, ये दूसरी ट्रायंगल बन गई। अब आप ऑलरेडी जानते हो कि एक ट्रायंगल के तीनों एंगल्स का सम होता है one eighty degree. That mean this one plus this one plus this one, ये हमारा आ जाएगा वन एटी डिग्री। और इस ट्रायंगल के भी तीनों एंगल्स का सम कितना होगा, one eighty degree. That mean this one plus this one plus this one, ये भी हमारा आ जाएगा वन एटी डिग्री। तो अब इन दोनों को जब प्लस करोगे तो आपका कितना आता है, दोनों ट्रायंगल्स अगर हम जोड़ दें, ज्वाइन कर दें, तो इन सभी एंगल्स का सम कितना हो जाएगा। That mean इसके एंगल्स का सम जो है और इसके एंगल्स का सम जो है वो हम ऐड कर देंगे, वो आ जाएगा one eighty plus one eighty, that is three sixty degree. तो यहाँ से भी हमारा प्रूव हो जाता है कि जो एक क्वाड्रिलेटरल होता है उसके चारों एंगल्स का सम जो है वो थ्री सिक्सटी डिग्री होता है। तो this one is a simple way, ये फार्मूला आप यूज़ करके चाहे जितनी मर्जी बड़ी फिगर हो, जितने मर्जी ज़्यादा साइड्स हो, या जितने मर्जी ज़्यादा एंगल्स हो, आपको जस्ट यहाँ पे एन की प्लेस पे नंबर ऑफ साइड्स फिल करना है, टू माइनस कर देना है एंड फाइनली वन एटी से मल्टीप्लाई कर देना है, आपको उसके एंगल्स का सम मिल जाएगा। और ये तो अब बात की हमने उसके इंटीरियर एंगल की, अब हमें जानना है उसके एक्सटीरियर एंगल्स के बारे में। जैसे ट्रायंगल आप जानते हो, ये हमारी ट्रायंगल है, इसके इंटीरियर एंगल्स का सम वन एटी डिग्री होता है। ओके, बट अगर हम ये लाइंस जो हैं वो आगे ड्रॉ कर दें ऐसे, तो ये हमारे आगे एक्सटीरियर एंगल, इनको एक्सटीरियर क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ये पॉलीगन के इंटीरियर एरिया से बाहर है। ये हमारी पॉलीगन है, ये वाले एंगल पॉलीगन की फिगर से बाहर है, तो इनको हम एक्सटीरियर एंगल बोलते हैं। इन एंगल्स का सम कितना होगा? पॉलीगन्स में हमेशा एक्सटीरियर एंगल्स का सम आपका थ्री सिक्सटी डिग्री ही होगा, चाहे कोई भी फिगर हो, जितनी मर्जी साइड्स हो उसकी, चाहे फाइव साइड्स हो, टेन साइड्स हो, ट्वेल्व साइड्स हो, उसके एक्सटीरियर एंगल्स का सम थ्री सिक्सटी डिग्री ही होगा। ओके, अब हम पढ़ेंगे काइंड्स ऑफ क्वाड्रिलेटरल के बारे में। तो क्वाड्रिलेटरल की आप क्वाड्रिलेटरल के बारे में आप जान चुके हो। क्वाड्रिलेटरल क्या होता है? वो parallelogram जिसकी फोर साइड्स होती हैं, वो किसी भी शेप में हो सकता है, मैं आपको बता चुकी हूँ, वो किसी भी शेप में हो सकता है, बट उसकी फोर साइड्स होंगी, तो उसको हम बोलते हैं क्वाड्रिलेटरल। क्या बोलते हैं? क्वाड्रिलेटरल। अब और क्वाड्रिलेटरल के जो एंगल्स का सम होता है वो हमेशा थ्री सिक्सटी डिग्री होता है। ओके, क्योंकि यहाँ पे आपको मैं अभी पीछे प्रूव करके बता चुकी हूँ, यहाँ पे दो ट्रायंगल्स ड्रॉ हो रही हैं, तो this one is one, this one is second, ये दो ट्रायंगल्स हो गई, तो इन दोनों का सम क्या आ जाएगा? थ्री सिक्सटी डिग्री, या फिर वही n minus two into one eighty, ये फार्मूला लगा के आप फाइंड आउट कर सकते हो कि इसके एंगल्स का सम कितना होता है। तो ये सब आपको पता चल गया। तो अब हम नेक्स्ट पढ़ेंगे इसकी काइंड्स के बारे में। तो सबसे पहले ट्रेपीजियम, क्वाड्रिलेटरल की सबसे पहली काइंड आ गई ट्रेपीजियम। तो ट्रेपीजियम क्या होता है? ट्रेपीजियम हम उस क्वाड्रिलेटरल को बोलते हैं जिसमें उसकी दो साइड्स जो होंगी वो पैरेलल होंगी। जैसे एग्जाम्पल, ये मैंने एक पॉलीगन ड्रॉ किया या क्वाड्रिलेटरल आप कुछ भी बोल सकते हो, ड्रॉ किया। यहाँ पे ये दोनों जो साइड्स हैं ये आपस में पैरेलल नहीं है। पैरेलल आप जानते हो, पैरेलल लाइंस क्या होती हैं, जो सीरीज़ में एक साथ चलती जाती हैं, ये दोनों लाइंस आपस में कभी भी इंटरसेक्ट नहीं होंगी। अब ये मैंने दो लाइनें ड्रॉ की हैं, ये दोनों लाइनें पैरेलल नहीं है। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं जाके ये आगे जाके एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर देंगी। तो पैरेलल लाइन जो होती है वो कभी भी आपस में इंटरसेक्ट नहीं होती, वो सीरीज़ में चलती ही जाएंगी, ऐसे चलती ही जाएंगी, चाहे जितनी मर्जी उनको आगे बढ़ा दो आप, वो कभी भी आपस में इंटरसेक्ट नहीं होंगी। That is parallel lines. तो यहाँ पर भी ये जो दो लाइनें हैं ये आगे जाके, इनको अगर मैं आगे बढ़ा दूँ तो यहाँ पे ये इंटरसेक्ट हो रही है। That mean ये दोनों पैरेलल लाइंस नहीं है। ये जो लाइन है और ये वाली, ये दोनों लाइन जो है ये पैरेलल लाइंस है। ये दोनों आप आगे जितना मर्जी इनको आगे बढ़ाते जाओ, दोनों साइड जिस साइड मर्जी बढ़ाओ, ये आपस में इंटरसेक्ट नहीं होंगी। That mean ये दोनों पैरेलल लाइन है। तो ट्रेपीजियम हम किसे बोलते हैं? ट्रेपीजियम हम उस क्वाड्रिलेटरल को बोलते हैं जिसके वन पेयर ऑफ साइड, कोई भी एक पेयर ऑफ साइड जो होगा वो पैरेलल होगा, उसको हम ट्रेपीजियम बोलते हैं। ओके, सेकंड हमारा आ जाता है काइट।
तो काइट में क्वाड्रिलेटरल की शेप कैसी होती है, अब यहाँ पर भी देखो, ये मैंने फिगर ड्रॉ की, तो इसमें भी आपकी चार साइड्स ही हैं, that mean this is also a quadrilateral. But इसमें जो होता है, इसको हम काइट क्यों बोलते हैं, इसका पर्टिकुलर नेम काइट क्यों रखा है, क्योंकि यहाँ पे जो कॉन्जिक्यूटिव साइड्स होंगी, किसी भी क्वाड्रिलेटरल की कॉन्जिक्यूटिव साइड्स, कॉन्जिक्यूटिव होता है जो एक साथ लाइंस होती हैं, जैसे ये मैंने लाइंस ड्रॉ की, ये दोनों ऑपोजिट साइड्स हैं, but this one and this one, ये दोनों कॉन्जिक्यूटिव साइड्स हैं, क्योंकि ये दोनों एक साथ ज्वाइन है यहाँ पे, तो ये कॉन्जिक्यूटिव साइड्स हैं। तो काइट हम उस क्वाड्रिलेटरल को बोलते हैं जिसमें जो कॉन्जिक्यूटिव साइड्स होती हैं वो इक्वल हो, that mean this one and this one, ये दोनों साइड्स आपको इक्वल दिख रही हैं, ये भी और ये भी, ये दोनों इक्वल हैं। यहाँ पे ये वाली और ये वाली, ये दोनों साइड्स इक्वल हैं, that mean this is a kite. इस शेप को, इस क्वाड्रिलेटरल को हम काइट बोलते हैं। कोई भी क्वाड्रिलेटरल जिसकी दो कॉन्जिक्यूटिव साइड्स जो हैं वो आपस में इक्वल हों, उनको हम काइट बोलते हैं। नेक्स्ट हमारा आ जाता है parallelogram. अब ये भी एक क्वाड्रिलेटरल ही है, that mean इसमें भी चार साइड से यूज़ होंगी फिगर ड्रॉ करने के लिए। तो इसकी फिगर कैसी होती है, इसमें हमेशा parallelogram में हमेशा क्या होता है, ऑपोजिट साइड्स जो हैं वो इक्वल होंगी। काइट में क्या था, कॉन्जिक्यूटिव साइड्स इक्वल होंगी, जो सात साइड्स हैं, साथ साथ जुड़ी हुई लाइनें हैं वो इक्वल होंगी, बट parallelogram में ऑपोजिट साइड्स जो होंगी वो इक्वल होंगी। ये साइड और ये साइड इक्वल होगी, ये साइड और ये साइड इक्वल होगी। जैसे ये आपके पास ये फिगर आ गई, no this one is kite, ये फिगर ड्रॉ की, यहाँ पर ये ऑपोजिट साइड्स इक्वल हैं, ये ऑपोजिट साइड्स इक्वल हैं, तो parallelogram में ऑपोजिट साइड्स हमेशा इक्वल होंगी। तो ऐसी क्वाड्रिलेटरल जिसमें ऑपोजिट साइड्स इक्वल हो उसको हम parallelogram बोलते हैं। और इसके ऑपोजिट एंगल्स जो हैं वो भी इक्वल होंगे, ऑपोजिट एंगल्स जो हैं वो भी हमेशा इक्वल होंगे। इस जैसे ये एंगल और ये एंगल इक्वल होगा, ये एंगल और ये एंगल इक्वल होगा, ऑपोजिट एंगल्स हमेशा इक्वल होंगे। और इस पे जो diagonal हम ड्रॉ करेंगे, यहाँ पर भी आपका एक ये diagonal बन रहा है और एक ये diagonal बन रहा है, ये दोनों हमेशा आपस में क्या करेंगे, बाइसेक्ट करेंगे, एक दूसरे को एक दूसरे को काटेंगे। तो अभी हमने क्वाड्रिलेटरल की काइंड पढ़ी कि क्वाड्रिलेटरल क्या होता है जिसमें फोर साइड्स यूज़ होती हैं। तो एक शेप हमने पढ़ी ट्रेपीजियम की, वो शेप जिसमें ऑपोजिट पेयर जो हो वो parallelogram हो, वन पेयर पैरेलल हो, सॉरी पैरेलल हो, एक पेयर कोई भी one pair of side parallel हो, उसको हम ट्रेपीजियम बोलते हैं। सेकंड पढ़ा हमने काइट के बारे में, उसमें होता है जो कॉन्जिक्यूटिव साइड्स होती हैं वो हमेशा इक्वल होंगी, उसको हम काइट बोलते हैं। नेक्स्ट पढ़ा parallelogram के बारे में, इसमें होता है ऑपोजिट साइड्स हमेशा इक्वल होंगी। ओके, आगे parallelogram की भी कुछ टाइप्स आ जाती हैं, अब हम उसके बारे में पढ़ेंगे। अब हम पढ़ेंगे parallelogram की टाइप्स के बारे में। जो parallelogram होता है आपको मैंने बता दिया कि ये जो आ गया है ये वाले क्वाड्रिलेटरल को हम parallelogram बोलते हैं। तो आगे parallelogram के ये थ्री टाइप्स आ गए, रोम्बस, रेक्टेंगल एंड स्क्वायर। तो सबसे पहले रोम्बस के बारे में जानते हैं। रोम्बस की हमारी शेप आ जाती है जो है फिगर हमारी इस वे में, this is the rhombus, इसको हम रोम्बस बोलेंगे। तो रोम्बस की प्रॉपर्टीज़ क्या हैं, इसमें जो ऑपोजिट साइड्स होती हैं वो इक्वल होती हैं हमेशा। ये ऑपोजिट साइड्स जो हैं ये इक्वल होंगी, ऑपोजिट एंगल्स इसके इक्वल होंगे, ये वाला एंगल इस एंगल के इक्वल होगा, ये एंगल इस एंगल के इक्वल होगा। और जो डायगनल्स हैं वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करेंगे और एंगल नाइन्टी डिग्री का बनाएंगे। ये दोनों डायगनल्स जो हैं वो एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे, परपेंडिकुलर मीन नाइन्टी डिग्री का एंगल बनाएंगे। ओके, तो ये आ गई रोम्बस की प्रॉपर्टीज। Then rectangle, rectangle आप ऑलरेडी जानते हो, रेक्टेंगल की जो फिगर होती है वो ये होती है। तो रेक्टेंगल के भी ऑपोजिट साइड्स जो होते हैं वो हमेशा इक्वल होते हैं, ये साइड इसके इक्वल होगा, ये साइड इसके इक्वल होगा। इसका ईच एंगल, हर एक एंगल जो है वो कितना होगा, नाइन्टी डिग्री का होगा। ये चारों एंगल इसके नाइन्टी नाइन्टी डिग्री के होंगे। और इसमें जो diagonal बाइसेक्ट करेगा, जो यहाँ पे diagonal बाइसेक्ट करेंगे एक दूसरे को, वो diagonal भी इक्वल होंगे यहाँ पे। ओके, then next हमारा आ जाता है स्क्वायर। स्क्वायर क्या होता है, उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या है। स्क्वायर की फिगर हमारी आ जाती है इस वे में। यहाँ पे इसके चारों साइड्स और चारों एंगल ये चारों इक्वल होंगे। ये ईच साइड ये इक्वल होंगे, ये दो सेंटीमीटर है, ये भी दो होगा, ये भी दो होगा, ये भी दो होगा। एंगल इसका नाइन्टी डिग्री, स्क्वायर के चारों एंगल हमेशा नाइन्टी डिग्री के होते हैं। और जो यहाँ पे भी है दो diagonal बनेंगे, एक ये diagonal होगा, एक ये diagonal होगा, और ये दोनों आपस में बाइसेक्ट करेंगे, एक दूसरे को कट करेंगे। तो आज इस चैप्टर में हमने polygons के बारे में पढ़ा, क्वाड्रिलेटरल के बारे में पढ़ा, आगे क्वाड्रिलेटरल की काइंड्स के बारे में पढ़ा। तो यहाँ हमारे ये चैप्टर की इंट्रोडक्शन फिनिश होती है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे। तो thank you.
I hope बच्चों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Please like and subscribe my channel. Bye.